हम तो विगत पंद्रह दिनों से हम राज्य से बाहर थे और उसी बीच में सूचना हम लोग को मिली थी कि कुछ छात्रों के छात्रावास जो है कि सुखदेव नगर थाना एरिया रातू रोड में छात्रावास को कोई असामाजिक तत्व ने जो है कि उसको डिमोलिश कर दिया, तोड़ दिया। कोई इशू होगा, कोई विषय होगा उसमें उस एरिया की एक महिला थानेदार भी है, ममता कुमारी, उनको काफ़ी लोग जलील किया गया, कुछ जनप्रतिनिधियों के द्वारा अपमानित किया गया और शायद बोला गया कि जैसे सोशल मीडिया में जो हम लोग देखे उसे जानकारी मिला कि शायद बोला गया कि बंधक बना लेंगे। तो राज्य में अगर ये सब परंपरा की शुरुआत होगी और इस पर सरकार की अनदेखी कहीं ना कहीं जो है कि एक दूसरे रूप में ले जाएगा। ये राज्य का संस्कृति और भी किसी का घर तोड़े, बाउंड्री तोड़े या किसी का सम्मान तोड़े, वो जो है कि प्रशंसनीय नहीं हो सकता, निंदनीय होता है। वैसे लोगों का हम लोग निंदा करते हैं। लेकिन सरकार, सत्तासीन सरकार में शामिल विधायकों के द्वारा, नेताओं के द्वारा एक महिला को जलील करना, ये कहीं से जो है कि इसको अच्छा नहीं माना जाएगा और ये अच्छी स्वभाव और व्यवहार नहीं है। आप इससे अगर आपसे कोई बात है तो सीनियर एसपी है, डीआईजी है, आईजी है, डीजीपी है, वहाँ जा सकते हैं, माननीय मुख्यमंत्री को कह सकते हैं, सरकार में बात कह सकते हैं, सदन में बात कह सकते हैं, स्पीकर को बोल सकते हैं। लेकिन एक किसी को जलील करने से प्रशासन का मनोबल टूटेगा, ऐसे कामों से बचना चाहिए, ये मेरा सुझाव है। लेकिन हम ये कहना चाहते हैं कि तोड़ने वाला था कौन, वो छात्रावास तोड़ने वाला कौन था? ऐसा ऐसा गैंग पूरे झारखंड में घूम रहा है। आज ज़मीन के कारोबार करने वाले लोग जो ज़मीन के ब्रोकरी का जो करते हैं, जिसको लोग दलाल भी कहते हैं, ब्रोकर लोग जो माने ब्रोकरेज जो ज़मीन का करते हैं, तो वो लोग उस नशा में ये भूल जाते हैं कि वो ज़मीन जो है कि अपना है कि पराया है, वो आदिवासी का है कि गैर आदिवासी का है, हिंदू का है कि मुसलमान का है, सिख का है कि ईसाई का है, ये लोग भूल जाते हैं। और नतीजा हो गया अपने घर में ही वो लोग डाका डाले, अपने घर में ही अपने ही समाज का छात्रावास तोड़ दिए, लालच में, लोभ में। तो ऐसे गैंग और ऐसे लोगों पर भी सरकार और प्रशासन की नज़र होनी चाहिए। देखिए ना, कल हमको जानकारी चला कि करमटोली में कुछ जो है कि आदिवासी समाज के हमारे भाई लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करके विरोध किए कि हमारे आदिवासी समाज के ही कुछ लोग जो है ज़मीन के जो बड़े कारोबारी है, ब्रोकर लोग हैं, हम लोग का ज़मीन को ऑक्यूपाई कर रहे हैं। तो ऐसा ऐसा घटना तो यहाँ तो आदिवासी ही आदिवासी को लूट रहा है। ये तो आम लोगों का बात हो गया, खास लोग भी इसमें शामिल है। बगैर खास लोगों के सहमति के या प्रोत्साहन के कोई आम लोग ये सब काम नहीं करते हैं। निश्चित तौर पर इसमें जो सफ़ेद पोश लोग हैं, वर्दी पोश वाले हैं, जो प्रशासन के लोग हैं, जो इसमें मिले हुए हैं, वैसे लोगों को चिन्हित होना चाहिए। और आप ट्राइबल की बात करते हैं तो आप ही अपने समाज का जो है कि दुश्मन है और जो है कि राक्षस रूपी काम कर रहे हैं और इसमें दूसरे समाज को बदनाम किया जा रहा है, ये अफसोसजनक बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ आदिवासी ही आदिवासी को लूट रहे हैं और उसमें हमारे जैसा हम लोग समाज के लोगों को लोग बदनाम किया जा रहा है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।